Hi guys, welcome to Motor Brain. Motor Brain पे आप सभी को फिर से एक बार स्वागत है। Today we gonna talk about Maruti Suzuki Alto K10। जी हाँ, ये Alto K10 है, ब्लू कलर के साथ गाड़ी है, काफी सारे कलर ऑप्शंस भी आते हैं, लेकिन ये गाड़ी एक ऐसे सेगमेंट में आता है, इस सेगमेंट में कोई और गाड़ी एग्जिस्ट ही नहीं करता। जी हाँ, ये इकलौता इंडियन car है जो इस सेगमेंट में इतनी लोअर प्राइस में आपको फोर व्हीलर ऑफर कर रहे हैं। टाटा ने जो नैनो की प्रयास था, नैनो के अंदर कोशिश किया था कि नैनो इंडिया में ला के जो लोग मतलब टू व्हीलर रेगुलर राइड करते उन लोगों के लिए एक सपना फुलफिल किया जाए कि फोर व्हीलर में शिफ्ट हो सके, लेकिन वो सपना तो टाटा की मतलब वो जो प्लान था वो डिसमिस हो चुका है। लेकिन एक लौता जो मारुति उनकी जो लोअर सेगमेंट की गाड़ी है, ये मारुति सुजुकी Alto K10 इसके साथ सक्सेसफुल है, काफी हद तक सक्सेसफुल है और सक्सेसफुल प्रोडक्ट है। इसका सेल फिगर देखेंगे तो बहुत अच्छा खासा बिकता है, क्योंकि जो लोग टू व्हीलर के साथ यूज टू है, मतलब उनके लिए एक ड्रीम होता है ना कि लोअर मिडिल क्लास फैमिली की जनरली जो ड्रीम होता है एक फोर व्हीलर में शिफ्ट करने के लिए, लेकिन वहां पे 8-10 लाख की जो बजट है वो अफोर्ड कर पाना काफी मुश्किल हो जाते हैं। तो उन लोगों के लिए ये 4 लाख बेस वेरिएंट से गाड़ी के स्टार्टिंग प्राइस है। Top variant goes up to 6 lakh ex showroom. हमारे पास फिलहाल ये VXI variant है और VXI plus variant है, इसमें दो वेरिएंट ही आते, LXI and VXI दो वेरिएंट ही आते, इसके ऊपर और वेरिएंट नहीं आते। तो VXI variant के साथ आपको क्या कुछ मिलते हैं चलिए डिटेल में जान लेते हैं। और एक बात, ये दो वेरिएंट के साथ आपको CNG का ऑप्शन भी मिलता है, पेट्रोल का ऑप्शन भी मिलता है, तो काफी बढ़िया बात है। इसका माइलेज भी बहुत ही अच्छा है। अगर कोई बंदा लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, इंडिया के अंदर generally maximum population lower middle class family से ही बिलोंग करते हैं, तो उन लोगों के लिए ये गाड़ी बहुत ही अच्छी बन जाती है। चलिए क्या कुछ आता है डिटेल में जान लेते हैं। फिलहाल ये जो गाड़ी है VXI variant के साथ गाड़ी है, इसके अंदर देखेंगे सामने आपको हैलोजन बल्ब आ जाते हैं, यहाँ पे टर्न इंडिकेटर देखेंगे वो भी आपको हैलोजन बल्ब के साथ ही आते हैं, यहाँ पे मेन हेडलैम्प ये भी हैलोजन बल्ब के साथ, एक पायलट लैम्प के कॉन्सेप्ट भी आते हैं। और साथ ही साथ सामने देखेंगे यहाँ पे सुजुकी की एक सुंदर सा लोगो भी आपको देखने को मिलेगा, काफी अच्छी है। नीचे ग्रिल यूनिट देखेंगे तो यहाँ पे कंप्लीट प्लास्टिक आएगा, प्लास्टिक ही आएगा, कोई भी कैमरा कोई भी सेंसर्स वगैरह सामने नहीं आते। लेकिन गाड़ी के कलर देखेंगे बहुत ही अच्छा कलर है, इसके पेंट स्कीम देखेंगे बहुत ही सुंदर एक पेंट आपको गाड़ी के साथ ऑफर किया जा रहा है। क्लोज आइए आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे पेंट देखेंगे ना, यहाँ पे स्पार्कलिंग वाला इफेक्ट थोड़ा थोड़ा आपको विजिबल होगा, बहुत अच्छा लगेगा। सामने यहाँ पे देखेंगे नोजल भी ऑफर किया जा रहा है, यहाँ पे जो वाइपर आते हैं वो फंक्शन करने के लिए बहुत अच्छे डील बन जाते हैं। गाड़ी की लुक देखेंगे बहुत बढ़िया एक लुकिंग के साथ। Alto K10 गाड़ी का नाम है, ये 1 लीटर एक पेट्रोल इंजन के साथ आते हैं। गाड़ी के अंदर यहाँ पे जो व्हील ऑफर किया जा रहा है ये भी आप एक बार देख लीजिए। इसका जो व्हील है, ये व्हील के साइज की बात किया जाए तो ये भी आप चेक कर सकते हो। 145 80 R13, 13 inch के टायर आते हैं, सामने डिस्क ब्रेक आ जाते हैं। यहाँ पे व्हील कैप देख सकते हो, VXI variant के साथ आपको व्हील कैप ऑफर किया जाता है, लेकिन LXI के साथ व्हील कैप नहीं आता है। यहाँ पे एक स्टील रिम आ जाते हैं। गाड़ी की सस्पेंशन भी काफी अच्छी है। प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखेंगे तो गाड़ी काफी कंफर्टेबल हो जाते हैं। प्राइस पॉइंट के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा क्योंकि 4 लाख से गाड़ी का बेस वेरिएंट आ जाते हैं, इसके साथ CNG का ऑप्शन भी आते हैं। फिलहाल ये गाड़ी हमारे पास जो VXI variant है, VXI plus है, नॉर्मल VXI के साथ जाएंगे तो वो गाड़ी पड़ने वाले आपको 5,06,000 रुपीज एक शोरूम। हमारे पास VXI plus है तो इसका प्राइस आपको 5,35,000 एक शोरूम, मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ है। इसके साथ ऑटोमेटिक ऑप्शन भी आ जाते हैं एंड इसी के साथ साथ आपको CNG का ऑप्शन आते हैं। अगर आप ये टॉप वेरिएंट के साथ CNG की तरफ जाते हो तो तब ये गाड़ी का एक शोरूम प्राइस बन जाएगा 5,95,000 रुपीज एक शोरूम CNG के साथ। अब इस गाड़ी के साथ कुछ कुछ एक्सेसरीज भी आपको फिटेड देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे देख लीजिए क्रोम का इंसर्टिंग आपको इंस्टॉल किया जा रहा है, बहुत स्टाइलिश दिख रहा है। मतलब छोटी गाड़ी है, कॉम्पैक्ट डिजाइन के साथ है। यहाँ पे छोटा मोटा अगर आप थोड़ा भी क्रोम का इंसर्टिंग या फिर थोड़ी जो एक्सेसरीज गाड़ी की बॉडी पे या फिर इंटीरियर पे फिट करेंगे, गाड़ी और भी सुंदर दिखेगा। अगर आप इसके इंटीरियर पे भी नोटिस करेंगे तो यहाँ पे भी कुछ एक्सेसरीज आपको देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे सीट कवर्स देख सकते हो, बहुत स्टाइलिश दिख रहा है। सामने डैशबोर्ड के अंदर कुछ एक्सेसरीज आपको नहीं मिलेगा। सीट कवर्स बहुत ही बढ़िया दिखाई दे रहा है। सीट कवर्स की जो प्राइसिंग है, यहाँ पे जो एक्सेसरीज फिट किया गया इसकी जो प्राइसिंग है वो मैं अलग से बताऊंगा। पीछे आइए तो यहाँ पे भी आपको कुछ एक्सेसरीज देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे बम्पर के ऊपर देखेंगे, यहाँ पे भी कुछ एलिमेंट्स आपको एडिशनल देखने को मिलते हैं, ये भी काफी बढ़िया हो जाते हैं। और पीछे अगर हम आ ही गए तो पीछे की लुक भी चेक करवा देते हैं। गाड़ी की लुक एक अच्छा लुक आप डेफिनेटली बोल सकते हो। यहाँ पे लाइट सेक्शन देखेंगे कंप्लीटली हैलोजन बल्ब के साथ, ये भी हैलोजन में, ये भी हैलोजन में, ये भी हैलोजन में आ जाते हैं। नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे पार्किंग सेंसर्स 1 2, दो पार्किंग सेंसर आते हैं, पीछे कोई भी कैमरा मॉड्यूल नहीं आते, यहाँ पे डिफॉगर नहीं आते। ये हमारे पास टॉप वेरिएंट है, यहाँ पे हाई माउंटेड स्टॉप लैंप, ये भी हैलोजन बल्ब के साथ, कोई भी इंटीग्रेटेड स्पॉइलर नहीं है। यहाँ पे जो एंटीना आती है, नॉर्मल वाला एंटीना आपको सामने की तरफ विजिबल होगा। पीछे से गाड़ी की लुक कुछ इस तरह आने वाला है। और इसकी लीड को अगर आपको ओपन करना है तो आप चाबी से ओपन कर सकते हो, और अगर आप चाहते हो तो इस गाड़ी को ना यहाँ पे एक लीवर आती है, इस लीवर की मदद से भी पुल करके इसको ओपन कर सकते हो। मैं फिलहाल आपको दिखा देता हूँ। जैसे इसको लीवर को पुल करेंगे तो पीछे जो लीड होता है ये लीड अनलॉक हो जाती है, तो अभी आप इसको ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पे स्पेस भी देख सकते हो, डिसेंट इनफ स्पेस आप बोल सकते हो। यहाँ पे पार्सल ट्रे आते हैं, यहाँ पे स्पेस भी डिसेंट इनफ ही ऑफर किया जा रहा है। गाड़ी के डायमेंशन के हिसाब से 4 मीटर से काफी छोटी है, 3.5 मीटर के आसपास लेंथ है। और यहाँ पे देखेंगे स्टेपनी भी ऑफर किया जाता है, लगेज लैंप नहीं है। यहाँ पे नोटिस करेंगे तो आपको इसके नीचे ना स्पेयर व्हील का कॉन्सेप्ट भी दिया जाता है। देख लीजिए भाई, प्रॉपर स्पेयर व्हील आते हैं। स्पेयर व्हील की साइज की बात किया जाए तो ये भी आप देख लीजिए 13 इंच का स्पेयर व्हील आएगा। यहाँ पे भी आपको स्टील रिम ऑफर किया जा रहा है। गाड़ी की जो ओवरऑल डायमेंशन है उस हिसाब से बूट स्पेस बढ़िया बोल सकते हो। और यहाँ पे पीछे जो सीट आते हैं ये सीट बेंच सीट आते हैं, 100% फोल्डेबल होता है, 60-40 स्प्लिट नहीं है। तो अगर आपको पीछे और भी स्पेस चाहिए तो ये सेकंड रो कंप्लीटली आपको फोल्ड करना पड़ेगा, फिर जाके आपको बूट स्पेस बनेगा और भी ज्यादा और एक ह्यूज बूट स्पेस आप बोल सकते हो। दो लोग अगर आप ट्रेवल कर रहे हो तो पीछे की सीट डेफिनेटली फोल्ड करके और ज्यादा सामान आप लोड कर सकते हो। इंटीरियर दिखा देते हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे नोटिस करेंगे तो आपको ओल्ड स्कूल डिजाइन के साथ हैंडल्स ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर नहीं है, चाबी इंसर्टिंग की स्पेस ऑफर किया जा रहा है। और इसके इंटीरियर देखेंगे तो बहुत ही स्टाइलिश है, लेकिन यहाँ पे नोटिस करेंगे तो आपको हाइट एडजस्टमेंट नहीं आता है, सिर्फ इंक्लाइन डिक्लाइन की लीवर ऑफर किया जा रहा है। और इसके अंदर नोटिस करेंगे सिंगल टोन कलर है। यहाँ पे ORVM regulation कुछ इस तरह मैनुअली आपको करना पड़ेगा और ORVM आपको फोल्ड करना है तो आपको कुछ इस तरह फोल्ड करना पड़ेगा manually. Complete manual system, electronic system वगैरह नहीं है, क्योंकि प्राइस भी काफी रीजनेबल है, लो बजट की गाड़ी है, लोअर मिडिल क्लास फैमिली को टारगेट करके इस गाड़ी को मैन्युफैक्चरिंग किया गया है। इंडिया के अंदर इससे अलावा दूसरा कोई गाड़ी आपको मिलेगा ही नहीं इस प्राइस पॉइंट में। और यहाँ पे नोटिस करेंगे तो यहाँ पे सिल्वर इंसर्ट आ जाते हैं, यहाँ पे स्पीकर सिस्टम भी आते हैं, यहाँ पे स्पेस भी काफी बढ़िया है, यहाँ पे और कुछ नहीं आता है। और एक बात, यहाँ पे कोई भी पावर विंडोज की कंट्रोल बटन नहीं आता है। तो पावर विंडोज की कंट्रोल बटन कहाँ पे आते हैं? सामने यहाँ पे दो पावर विंडोज की कंट्रोल आते हैं, डेडिकेटेड हैजर्ड की बटन आ जाते हैं और कुछ यहाँ पे आपको ऑफर नहीं किया जाता है। पीछे की जो विंडोज है वहां पे आपको मैनुअली फोल्ड करना होता है। इसके अंदर डैशबोर्ड देखेंगे तो काफी बढ़िया है, एक सिंपल सा डैशबोर्ड आप बोल सकते हो। यहाँ पे नोटिस करेंगे इसकी जो MID आती है कुछ ऑरेंज कलर के साथ आपको एनिमेशन ऑफर किया जा रहा है, मतलब लाइट आ रहा है, एनिमेशन तो नहीं है। यहाँ पे कंप्लीटली आपको मतलब analogue type style, digital based analogue आप बोल सकते हो, negative instrument cluster type design offer किया जा रहा है, ओल्ड स्कूल डिजाइन के साथ है, क्योंकि यहाँ पे खर्च करना मतलब गाड़ी की प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, तब लोअर मिडिल क्लास इस car को अफोर्ड नहीं कर पाएगा। यहाँ पे नोटिस करेंगे तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो इसके अंदर जो चीज अच्छा लगेगा आपको गाड़ी के प्राइस पॉइंट के हिसाब से, यहाँ पे एक स्क्रीन ऑफर किया जा रहा है और ये TFT screen है। इसके अंदर जो रिजोल्यूशन है वो भी काफी बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। एज सच कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। यहाँ पे एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले ये दोनों मतलब वायरलेस कंडीशन में नहीं आता है, जी हाँ नहीं आता है, लेकिन इसके अंदर ये सिस्टम आपको काफी बढ़िया लगेगा। इसके अंदर काफी सारे इन्फॉर्मेशन, एवरेज माइलेज वगैरह सब कुछ शो करेगा। यहाँ पे हैजर्ड की बटन देख सकते हो, यहाँ पे ग्लोव बॉक्स साइज भी चेक करेंगे तो डिसेंट आप बोल सकते हो, गाड़ी काफी छोटा है। लेकिन यहाँ पे बुक देख लीजिए भाई, इसके मैनुअल जो है काफी बढ़िया आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। यहाँ पे एसी की जो वेंट्स वगैरह कुछ सर्कुलर शेप में आएगा, यहाँ पे एसी वेंट्स आपको बीच में जो देखने को मिलेगा ये आपको कुछ इस तरह डिजाइन के साथ। और यहाँ पे नोटिस करेंगे तो 5 स्पीड गियर ऑप्शन आते हैं, टॉप वेरिएंट है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आपको थोड़ा सा फिनिशिंग वगैरह बेस वेरिएंट की तरफ ही देखने को मिलेगा। यहाँ पे नोटिस करेंगे तो दो कप होल्डर आ जाते हैं, यहाँ पे काफी सारा स्पेस वगैरह है और इसके साथ 12 वोल्ट का आउटलेट्स आते हैं, USB के कनेक्शन आते हैं, एसी की रेगुलेशन यूनिट आ जाती है और एसी के लिए आपको डेडिकेटेड बटन वगैरह और यहाँ पे काफी सारे कंट्रोल यूनिट और मिलेगा। और यहाँ पे नोटिस करेंगे तो आपको यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील के अंदर काफी सारे कंट्रोल यूनिट भी ऑफर किया जा रहा है, बेसिकली इंफोटेनमेंट से जुड़े हुए। यहाँ पे फोन उठाने की रखने की बटन आते हैं, यहाँ पे हेडलैम्प्स की स्टॉक और यहाँ पे देखेंगे तो आपको वाइपर की कंट्रोल यूनिट आ जाते हैं। गाड़ी के साथ आपको एडजस्टमेंट कैसे ऑफर किया जा रहा है भैया? कोई भी एडजस्टमेंट इस गाड़ी के साथ आपको नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है, होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि गाड़ी एक मतलब काफी कॉम्पैक्ट डिजाइन के साथ है। ये 4.3 मीटर के आसपास लेंथ है, तो यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट आपके कोई काम की चीज है ही नहीं, वो आपको जरूरत नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे और कुछ आपको नहीं मिलेगा। सीट कवर जैसे मैंने आपको बताया, इसके लिए आपको अलग से चार्जेस पे करना होगा। अप्रोक्सीमेटली ये जो सीट कवर है, टोटल 5 सीट कवर अगर आप लगवाते हो तो उसकी कॉस्ट आएगा अराउंड, ये वाला सीट कवर देखेंगे तो ये सीट कवर की प्राइस आएगा आपको 7800 के आसपास इसकी प्राइसिंग है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी एक आपको कुछ नॉब टाइप डिजाइन ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे नोटिस करेंगे तो फॉल्स डमी है, कुछ बटन वगैरह नहीं है, टॉप वेरिएंट है लेकिन फिर भी नहीं है। सीएनजी के साथ जाएंगे तो इसकी माइलेज और ज्यादा मिलेगा। पेट्रोल गाड़ी के साथ आपको इसका माइलेज भी बहुत बढ़िया मिलता है, 24 to 26 kmpl की mileage as per company claim. इससे ज्यादा माइलेज आपको पेट्रोल गाड़ी के साथ फिलहाल देखने को नहीं मिलेगा। इसके अंदर जो इंजन है उसके बारे में बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले इंजन की जो लीड है इसको ओपन करना होगा। मैं एक बार आपको ओपन करके भी चेक करवाऊंगा।
तो मैं जैसे इसकी लीड को ओपन करूँ तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो इसके अंदर जो इंजन ऑफर किया जा रहा है, ये इंजन आपको 1 लीटर की इंजन आते हैं। टेक्निकली 998 सीसी की इंजन है, 3 सिलेंडर इंजन आएगा। इसके अंदर फिट एंड फिनिशिंग लेकर कोई इशू नहीं है। काफी कॉम्पैक्ट जगह है, यहाँ पे जगह काफी कम है, लेकिन फिर भी इसके अंदर इंजन की जो मैनेजमेंट है काफी बढ़िया मिलेगा। यहाँ पे कोई भी इंसुलेशन वगैरह है नहीं। और इस गाड़ी की जो इंजन है ये मतलब जितना पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करने वाला है, ये इंजन 66 bhp के आसपास पावर प्रोड्यूस करेगा और साथ ही साथ यहाँ पे 89 न्यूटन मीटर के टॉर्क भी जनरेट करेगा। That means torque and power गाड़ी के कार्बोरेट के हिसाब से डिसेंट है आप बोल सकते हो। 5 लोग आराम से बैठ सकते हैं। पीछे सीट में कितना कंफर्टेबिलिटी है यहाँ पे आ जाइए, आपको दिखा देते। सीट देखेंगे तो यहाँ पे जो सीट ऑफर किया जा रहा है यह पहले नोटिस कर लीजिए। यहाँ पे सीट की क्वालिटी लेकर कोई इशू है नहीं है, सच कंप्लीट ब्लैक कलर के साथ कवर वगैरह है। और यहाँ पे मैं बैठ के आपको चेक करूंगा तब भी आपको समझ में आएगा। मेरा हाइट 5'11 है, जी हाँ मेरा हाइट 5'11 है, अप्रॉक्सीमेटली 6 फीट के आसपास। तो उस हिसाब से आप यहाँ पे देख लीजिए नी रूम डिसेंट एनफ है, क्योंकि सामने की जो ड्राइवर सीट है मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट करके रखे। यहाँ पे नोटिस करेंगे इसकी जो मैगजीन होल्डर है ना वो काफी कमाल की एक चेन आता है, इसके नीचे आप काफी सारा स्पेस है, मैगजीन वगैरह आप डेफिनेटली रख सकते हो। कोई भी एसी वेंट्स रियर पैसेंजर के लिए नहीं है, टॉप वेरिएंट है लेकिन फिर भी आपको एसी वेंट्स नहीं आते हैं। थाई सपोर्ट काफी बढ़िया है। पीछे की जो सीट है ये काफी वाइड है, यहाँ पे आके देख लीजिए काफी वाइड है, थाई सपोर्ट यहाँ तक आ रहा है। That means long drive करेंगे आपको तकलीफ वगैरह नहीं होगा। गाड़ी के साथ लॉन्ग ड्राइव से ज्यादा मैं बोलूंगा इस गाड़ी के साथ आप सिटी ड्राइव कीजिए, क्योंकि गाड़ी काफी कॉम्पैक्ट है, आपकी माइलेज भी अच्छा खासा प्रोड्यूस करके देगा। अगर आपके पास एक बढ़िया गाड़ी है तो भी आप इस गाड़ी को कंसिडर कर सकते हो, ले सकते हो सिटी पर्पस के लिए, तो बहुत बढ़िया गाड़ी बनेगा। और गाड़ी के अंदर कंफर्टेबिलिटी का कोई इशू वगैरह है नहीं। पीछे सीट जो है काफी वाइड है, सामने की सीट भी काफी वाइड है। यहाँ पे पीछे जो विंडोज आते हैं वो आपको रोल डाउन रोल अप करने के लिए वहाँ पे आपको मैनुअली नॉब सिस्टम आते हैं, कोई भी पावर विंडोज पीछे नहीं आते, जो पावर विंडोज की कंट्रोल है सामने आते हैं और वो आपको सेंटर कंसोल के अंदर देखने को मिलेगा। गाड़ी के अंदर इंजन जो आता है वो तो मैंने बता दिया। गाड़ी के अंदर बेसिकली दो वेरिएंट्स आते हैं, LXI variant and VXI variant. उसके ऊपर VXI plus भी आते हैं। प्लस लेंगे, ये VXI normal लेंगे 5,06,000 एक्स शोरूम प्राइस है। VXI plus के साथ जाएंगे तो 5,35,000 रुपीज आपको एक्स शोरूम पड़ने वाला है। इसके साथ CNG का ऑप्शन भी आते हैं, CNG लेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली आपको 5,95,000 रुपीज एक्स शोरूम पड़ने वाला है। तो 6 लाख के अंदर ex showroom price top end, एकदम टॉप एंड वेरिएंट का आ जाते हैं। इसके साथ ऑटोमेटिक ऑप्शन भी आते हैं जिसको कंपनी AGS technology भी बोलते हैं। अगर आपको वीडियो यहाँ तक पसंद है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी और कंटेंट देखते रहना है तो डेफिनेटली आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। एक लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को ज्यादा से ज्यादा। और अगर आप कोलकाता से वीडियो देख रहे हो, मारुति सुजुकी अरीना की कोई भी गाड़ी परचेस करना है तो आप यहाँ पे आ सकते हो। इसकी जो proper address, Google map link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये प्रीमियर car वर्ल्ड है जो आपको NH 34 के ऊपर प्लेस्ड है। ये बारासात के अंदर सिचुएटेड है, आप यहाँ पे डेफिनेटली आ सकते हो। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, see you again and जय हिंद।